नमस्कार, आप देख रहे हैं DNDaynews और मैं CHAPRA से प्रभात संजन। आपको बताएं कि आज जो है एक ऐसे शख्स के पास मैं पहुंचा हूं जो अपने कम उम्र में भी बड़े-बड़े जो हैं लोहे लिए हैं, लोगों समाज को एक आईना दिखाने का काम किया है, बहुत बड़ा समाज को एक संदेश देने का काम कर रही हैं। और वो हैं रचना पर्वत, जो कि हमारे सारण की धरती से हैं और उन्होंने कम समय में आ, जो कि लोगों के लिए प्रेरणादायक बन रही हैं, युवाओं के लिए प्रेरणादायक बन रही हैं, जो कि उन्होंने बता दें कि आपको सबसे ज़्यादा ब्लड डोनेट करने वाली ये एक शख्स ऐसी हैं जिनका आज जन्मदिन भी है। सबसे बड़ी बात है कि मैं ए, ए, आज जन्मदिन पर इनको बधाई भी दे रहा हूँ और इस पर मैं आप चैनल भी इनको आज इस चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा बधाई देगा। और इसके लिए मैं आज बता दूं कि इन्होंने वेट लिफ्टिंग में भी आप नेशनल चैंपियन रह चुकी हैं, स्टेट लेवल पर चैंपियन रह चुकी हैं, योगा क्षेत्र में भी ये नेशनल लेवल पर चैंपियन रह चुकी हैं। आज मैं इनसे आज बात करूँ, खास बात करूँगा कि किस तरह से इन्होंने इस, इस मुकाम पर पहुंची हैं और ये छोटी सी उम्र में इतने सारे क्षेत्रों में कैसे समाज के लिए प्रेरणादायक बन रही है। जी रचना पर्वत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके जन्मदिन के लिए डी एन डे परिवार आपको हार्दिक बधाई देता है। आप बताइए कि नेशनल लेवल पर आपने जो है अवार्ड ले चुकी हैं और योगा के क्षेत्र में सभी एक मिशन के लिए कार्य करते हैं, आपने कई मिशन पर काम किए है और आज छोटे छोटे बच्चों की पढ़ा भी रही हैं, कैसे, कहाँ से प्रेरणा इतना मिलता है आपको?
अ, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद डे एंड डे सारे ग्रुप को। और आज मेरा जन्मदिन है और भैया का बहुत बड़ा thank you. और जो इन्होंने आज सवाल पूछा है मुझसे नेशनल लेवल और स्टेट चैम्पियनशिप का बात, तो मैंने स्टार्टिंग जो मैंने कदम रखा था अपनी ज़िंदगी का पहला कदम मैंने स्पोर्ट्स को चुना था, क्योंकि अ, कहते हैं ना स्पोर्ट्स के बच्चे बहुत अनुशासित रहते हैं। मुझे अनुशासन से बहुत प्यार है और मुझे टाइम से बहुत प्यार है। कुछ लोग मुझे समय से जानते हैं क्योंकि जब भी कोई मुझे समय देता है तो मैं उसके पाँच मिनट पहले पहुंचती हूँ, इसलिए मुझे समय से भी लोग जानते हैं। रहा बात वेट लिफ्टिंग का, तो मैंने करियर का स्टार्टिंग वेट लिफ्टिंग से किया था। पहले मैंने स्टार्टिंग फुटबॉल से किया था। Then after मुझे कुछ लोगों ने सलाह दिया कि तुम्हारी हाइट छोटी है, तुम फुटबॉल छोड़ कर के वेट लिफ्टिंग करो, तुम उसमें अच्छा कर सकती हो। सो, मैंने वेट लिफ्टिंग ज्वाइन किया। जब मैंने वेट लिफ्टिंग ज्वाइन किया तो मुझे काफ़ी प्रोत्साहित किया मेरे पेरेंट्स। कभी मुझे किसी क्षेत्र के लिए मना नहीं, क्योंकि उनको पता था कि बच्ची है, उसका अपना एक इंटरेस्ट है इस चीज़ इस फील्ड में जाने का। सो, मैं वेट लिफ्टिंग चूज़ की और मैंने मतलब खेलती गई। मैं स्टेट पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल से शुरू की, प्रखंड स्तर पे खेली, फिर जिला स्तर पे खेली, फिर राज्य स्तर पे खेली, फिर राष्ट्रीय स्तर पे खेली और मुझे सब में सफलता मिलती गई। थोड़ा बहुत रहा, कभी कभी अच्छा परफॉर्मेंस रहा, कभी बुरा परफॉर्मेंस रहा, लेकिन सब मिला की बेस्ट वेट लिफ्टर लगातार सात बार बन चुकी हूँ और मुझे नेशनल में भी मेडल मिल चुके हैं वेट लिफ्टिंग में।
BIHAR.
और उसके बाद कुछ ऐसी दुर्घटनाएं हुई मेरे साथ कि डॉक्टर ने मुझे वेट उठाने के लिए मना किया। सो देन आफ्टर मैंने योगा ज्वाइन किया। फिर योगा मैं 2015 में मैं ज्वाइन की। फिर मैं योगा में भी ज़िला स्तर पे, राज्य स्तर पे, राष्ट्रीय स्तर पे मैंने मथुरा में भी मैंने मेडल लिया है। योगा के क्षेत्र में भी, भी है। मैं अच्छा करते गई, मुझे घर लोगों घर के लोगों का सपोर्ट मिलता रहा, तो मैं करते गई, इंटरेस्ट बढ़ते रहा। और आज के समय में मैं योगा की इंस्ट्रक्टर हूँ। मैं CHAPRA के जितने भी चिकित्सक लोग हैं या फिर जो भी मैं अपनी टीम के द्वारा, फेस ऑफ फ्यूचर इंडिया के द्वारा, और मैं इंडिविजुअली मैं लोगों को योगा सिखाती हूँ, मैं इंस्ट्रक्टर हूँ।
सर सी वही बात है कि आपको जो पहले वेट लिफ्टिंग में आपने जो ज्वाइन किया और उसने अच्छा करने का प्रयास किया, कहीं उसमें कहीं परेशानियाँ आपको नहीं आई कभी स्वास्थ्य को लेकर के, हेल्थ को लेकर, या फिर क्योंकि ये वेट लिफ्टिंग जो है काफ़ी ज़्यादा जो लड़के इस तरह का कार्य करते हैं और आपने लड़की होकर के उसमें इतने लेवल पर पहुँची।
जी, कठिनाइयाँ तो बहुत ही आई थी, बहुत ज़्यादा आई थी, क्योंकि कुछ लोग कहते थे जब मैं सुबह शाम प्रैक्टिस करती थी और मैं जिस घर में रहती थी, कॉलोनी था वो, और वहाँ से निकलते समय मुझे पानी मिलता था। मतलब वहाँ प्रभुनाथ नगर एक ऐसा एरिया है जहाँ पे पानी पानी पार करके मैं जाती थी जब सुबह शाम, तो लोग बोलते थे कि पता नहीं पर्वत जी की बेटी जाती कहाँ है, सुबह शाम जब देखो बैग उठा करके और दो घंटे सुबह दो घंटे शाम गायब हो जाती है। लेकिन मम्मी तो थोड़े झांसे में आ जाती थी, लेकिन मेरे पापा बोलते थे जिसको जो कहना है कहने दो, मेरी बेटी पे हमको विश्वास है कि वो अच्छा करेगी। और उस उस टाइम में मेरा एक डिस्ट्रिक्ट चैम्पियनशिप था जिसमें मैं मैं अपने मम्मी पापा को लेके गई थी और उसमें मुझे बेस्ट वेट लिफ्टर का अवार्ड मिला था। मेरे पापा की आँखों में आँसू भर आए थे, वो इतने खुश हुए कि कभी आज तक मेरे पापा ने मुझे कभी मना नहीं किया कि बेटा इस फील्ड में काम नहीं करो। वो मैंने खुद से छोड़ा क्योंकि मेरा खुद का प्रॉब्लम इंजरी हो गया था इस वजह से।
और मैं सुना है कि आपने जो है अभी दिल्ली में सबसे नंबर वन पर आपने और इस उम्र में ब्लड डोनेट कर दिया है, जो कि काफ़ी ही ज़्यादा मतलब कि इस तरह के कम उम्र में लोग एक बार ब्लड डोनेट करते हैं तो फिर दोबारा हिम्मत नहीं करते। आपने शायद मुझे लगता है कि कई बार इस तरह से किया है, क्या कहेंगे?
जी थैंक यू भैया। पहले बता दूं कि जब भी मतलब कुछ घटनाएं आपके साथ ज़िंदगी में ऐसी होती हैं जिस घटनाएं से हम जूझते हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं बदलाव आता है, तो ऐसी ही घटना मेरे साथ घटी थी। मैंने फर्स्ट टाइम मैंने एक कॉलेज में ब्लड डोनेशन किया था, उसमें मैं, मैं इतनी डर गई थी, इतनी डर गई थी कि मैं मतलब अभी मुझे लगा पूरा ब्लड भी नहीं निकला था मेरे शरीर से, मैं उठ गई थी वहाँ से। देन आफ्टर मेरी मम्मी का एक्सीडेंट हो गया, वो छत से गिर गई थी। उसके बाद मतलब ब्लड बैंक जब मैं पहली बार गई, मैंने ब्लड बैंक नहीं देखा था। जब मैं पहली बार गई थी वहाँ पे ब्लड नहीं मिला मुझे। मैं आ, मतलब इतना शोरगुल की, इतना हल्ला की कि कुछ मीडिया वाले लोग भी आए और फिर बोले कि मतलब क्या है, मैंने बोला कि मेरी मम्मी का एक्सीडेंट हो गया है, ब्लड नहीं मिल रहा है। तो फिर वो लोग बोला कि ब्लड मिलेगा यहाँ पे, जो डोनेट करता है उसी को ब्लड मिलता है, ऐसे नहीं मिलेगा। फिर मैंने ठाना था उसी समय कि मैं अपनी माँ को बचाने के लिए ब्लड दूंगी, और उस समय से लेकर के 2012 से लेकर के लगातार आज 2023 अब होने जा रहा है, 2022 है, और मैं लगातार उस समय से लेकर के अभी तक मेरा टोटली तैंतीस बार ब्लड डोनेशन कंप्लीट हो चुका है, चौंतीसवां कंप्लीट हो चुका है।
और मैं माँ की वजह से ये डोनेट करना शुरू की।
आ, ये इस ये बताएँ कि आपने इतने समय में कम उम्र में आपने लंबी लंबी छलांगें लगाई और ख़ासकर जो आप एक महिला होते, एक लड़की होते हुए भी इतने बड़ा कदम आपने रखा, आगे क्या योजनाएं हैं आपकी?
जी अ, सही बोले, लेकिन आज जब अभी का समय देखा जाए, अभी का जनरेशन ऐसा है कि महिला और पुरुष में कोई फ़र्क नहीं है, क्योंकि महिला और पुरुष कंधे से कंधा मिला करके हर क्षेत्र में चल रहे हैं, हर फील्ड में चल रहे हैं। सो मेरा भी मानना यही है, कई कई लोगों का ये क्वेश्चन था कि आप इतने बार क्यों देती हैं, सोशल मीडिया पे आना है या फिर मतलब POLITICS ज्वाइन करना है, ये ये करना है। मैंने बोला ये मैं किसी भी चीज़ के लिए नहीं कर रही, मैं अपने आप के लिए कर रही हूँ, मैं अवेयरनेस के लिए कर रही हूँ, ताकि लड़कियाँ इससे मोटिवेट हों, वो ये ना सोचें कि हम कमज़ोर हैं। अगर लड़के डोनेट कर सकते हैं तो लड़कियाँ क्यों नहीं। तो मैंने ये भी फील्ड एक साइड से ये चुना कि मैं लोगों को अवेयर करूँ इस ज, मतलब ये जो लोगों के मन में भ्रांतियाँ होती है ना कि रक्तदान करने से लोग कमज़ोर हो जाते हैं और कई तरह के प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं। आप जब रक्तदान करते हैं तो आप तीन लोगों की ज़िंदगी बचाते हैं और साथ ही साथ आपकी बहुत सारी ऐसी ऐसी समस्याएं होती हैं जो आपको नहीं पता होता है। उस रक्तदान के दौरान आपको बहुत सारी ऐसी अपने अंदर जो कमियां हैं वो दिखती हैं, वो रिपोर्ट के द्वारा आपको बताया जाता है कि हाँ आपके अंदर ये चीज़ है, वो डॉक्टर्स बताते हैं। तो ये रक्तदान सबको करना चाहिए, क्योंकि इस रक्तदान से कहीं ना कहीं आप मानवता का मिसाल पेश करते हैं।
आपने सुना है कि आपने जो है समाज में बहुत सा बदलाव भी करे हैं, जो छोटे छोटे बच्चे जो हैं अभी ऐसे हैं जो कि बहुत लोग उनसे घृणा भी कर लेते हैं, भागते हैं, और वैसे बच्चे को आपने एक मुकाम पर पहुंचाने का प्रयास भी किया। कुछ बच्चे हैं भी जो शिक्षित भी हो गए हैं, तो उसको आप बताएं।
जी जी बिल्कुल। जैसे हम लोग का टीम है फेस ऑफ फ्यूचर इंडिया, ये जो ऑल ओवर इंडिया में है, हम लोग इसी के के तहत हम लोग एफ एफ आई पाठशाला शुरुआत की है। तकरीबन छः साल आज हो गए हैं। और जो बस्ती है हम लोग का दलित बस्ती, वहाँ पे फ्री एजुकेशन सेंटर आज छः सालों से चल रहा है और काफ़ी बदलाव आए हैं बच्चों में। जब हम लोग कभी जाते थे बच्चों के पास तो मतलब टच करने का मन नहीं करता था बच्चों को। आज के डेट में बच्चे इतने बदल गए हैं, इतने साफ़ सुथरे से वो रहते हैं कि आज हम उनके साथ फ़ोटो क्लिक करते हैं और साथ में बिठाते हैं, पढ़ाते हैं, अच्छा लगता है। हम में और उनमें कोई फ़र्क नहीं है, हम सेम है।
आप आज के खासकर लड़कियों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे जो युवा हैं?
मैं देश की उन सभी लड़कियों को ये संदेश देना चाहती हूँ कि हम युवा हैं और हम ही देश को आगे ले जाएंगे, हम ही देश को आगे बढ़ाएंगे। तो अपने अपने आप को कभी कमज़ोर नहीं समझना है, अपने आप को मजबूत रखना है। और आप जिस भी क्षेत्र में काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में मजबूती से काम कीजिए और आप सस, आप आप सक्सेस ज़रूर होंगे अपने क्षेत्र में। जय हिंद।
Thank you. सबसे बड़ी बात है कि आज इस उम्र में जो अभी मैं कम समय में ही इन्होंने बड़ी बड़ी ऊंचाइयों को छुआ है, समाज को बदलाव लाने का प्रयास इन्होंने किया है और सही मायने में इन सफल भी रही हैं, जो कि आज ये पीजी की योगा में पीजी के स्टूडेंट भी रही हैं, अभी हैं भी। और इस उम्र में, पढ़ते हुए उम्र में भी उन्होंने अपने को समाज में बदलाव लाने का जो प्रयास किया है, वाकई में एक सभी के लिए, हम कहेंगे कि युवाओं के लिए नहीं, बुजुर्गों के लिए, पुरुषों के लिए, सभी के लिए ये प्रेरणादायक बन रही हैं और आइडियल पर्सन हो रही हैं। और हम चाहेंगे कि इनसे लोगों को सीख लेना चाहिए और ज़रूर समाज के लिए कुछ कर गुजरने की तमन्ना रखनी चाहिए। CHAPRA से प्रभास रंजन।
जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials.